वेवर्स आपका एक बार फिर से वेलकम है आपके अपने प्यारे चेनल जिसका नाम है फेशन नेक्स्ट और आज इस वीडियो में ब्यूटिफुल डबल लेयर कुट्टी डिजाइन दिखाए जाएंगे जो आपको जरूर पसंद आएंगे तो वीडियो को अभी लाइक कर द आते हैं मौसम में बदलाओ के साथ फेशन में भी बदलाओ होते हैं गर्मी का मौसम जा चुका है और ठंड का मोसम चल रहा है अगर ठंड कम है तो आप कुट्टी पर जेकेट वगरा नहीं डाल सकती तो कम ठंड वाले मौसम में आपके लिए डबल लेयर कुट्टी कर सकती हैं इसमें आप बाहर वाली लेयर को शोट भी रख सकती हैं और लोंग भी रख सकती हैं या इसमें आप उपर वाली लेयर को लोंग भी रख सकती हैं और नीचे वाली कुर्ती को शोट रख सकती हैं आप अपनी पसंद के अकोर्डिंग जिस तरह चाहें कर सकती हैं इस अच्छा कंबिनेशन ही आपको बहुत अच्छा लुक दे सकता है लेयर कुर्ती में एक से ज्यादा लेयर होते हैं जो दो भी हो सकते हैं और तीन भी हो सकते हैं कुछ लेयर कुर्ती कलर मेचिंग में अच्छी लगती हैं तो कुछ कंट्रास्ट लेयर में बड़ी प्यारी Double layer कुर्ती को पहन कर ऐसा फील होता है कि जैसे आपने उपर से कुछ extra पहना हुआ हो जो की बहुत ही magnetic look create करता है अगर आप कुछ नया try करना चाहती है तो आप इस तरह की double layer कुर्ती बना सकती है या बनवा सकती है अगर आपसे stitching आती है तो आप बड़ी आसानी से इस तरही की कुर्टी बना सकती है अगर आपकी कुर्टी प्लैन है तो आप उपर से printed layer बना कर उसे और भी attractive बना सकती है वैसे तो इस तरही की कुर्टियां online भी available है आप वहाँ से भी खरीच सकती है बस उनको खरीदते टाइम आप उनकी rating का जरूर ध्यान लखे और customer के review को जरूर देखें आप घर में बहुत ज्यादा heavy कपड़े नहीं पहन सकती लेकिन double layer कुर्टी पहन कर आप घर में भी अच्छा लुप पा सकती है या आपके घर में या आसपास छोटी मुटी पार्टियों में आप बिना जिजग पहन सकती है और एक परिफेट लुप पा सकती है इस चैनल पर हम fashion से जुड़ी latest चानगरी आपके साथ share करते रहते हैं तो अगर आप भी fashion में update रहना चाते हैं तो हमारी साथ बने रहने के लिए चैनल को subscribe कर सकते हैं अगर हमारी वीडियो से आपको थोड़ी सी भी help मिलती है तो आप वीडियो को अपनी friend और cousin के साथ जरूर share किया करें हमने इस वीडियो में सभी तरह के latest design दिखाने की कोशिश की है और हमारी कोशिश कितनी काम्याब है ये तो आपके like और comment ही बता सकते हैं